Hey everyone, welcome to Shom's IAS. मैं हूँ शिवांगी शर्मा और यहाँ पे हम हैं आज फोर्थ चैप्टर के साथ हमारी सिक्स क्लास की History की, जो कि है बुक्स और बरियल्स के बारे में। What books and burials tells us. ठीक है, ये हम बेसिकली आज बुक्स और बरियल्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले हम मैरी के बारे में पढ़ लेते हैं, मैरी इन द लाइब्रेरी। ठीक है, सो जैसे ही बेल बजती है टीचर सारे स्टूडेंट्स को बोलता है, बोलते हैं उनको फॉलो करने के लिए, because Mary पहली बार जा रही थी लाइब्रेरी में अपनी क्लास के साथ, उनकी क्लास पहली बार लाइब्रेरी जा रही थी। तो जैसे ही वो लाइब्रेरी में पहुंचती है तो मैरी को रियलाइज़ होता है कि जो लाइब्रेरी है वो उनकी क्लासरूम के कंपैरिजन में काफ़ी बड़ी है। वहाँ पे बहुत सारे शेल्फ्स है और हर एक शेल्फ में बहुत सारी बुक्स है। एक कॉर्नर में एक ऐसा कबर्ड है जहाँ पे बहुत ही बड़ी और लार्ज, बड़ी और पुरानी वॉल्यूम्स रखी हुई है। तो जब मैरी वो कबर्ड को खोलने की ट्राई करती है तब जब टीचर उनको देखता है तो टीचर बोलते हैं कि इस कबर्ड में डिफरेंट रिलीजन के बारे में बहुत सारी स्पेशल बुक्स है क्या, और हमारे पास वेदा का भी एक सेट है। तो वेदास क्या होते हैं, ये मैरी के मन में क्वेश्चन आता है। तो चलो पढ़ते हैं हम वेदास के बारे में। अ, सभी ने वेदा, वेद के बारे में तो सुना ही होगा। हमारे वेदास, हमारे चार टाइप के वेद होते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो आप लोगों ने सुना ही होगा कि ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है, है ना, जो कि आज से करीब 3500 साल पहले बनाया गया था। ऋग्वेद में बहुत सारे हिम्स हैं जिनको सुतका भी बोलते हैं और वेल्स है। ठीक है, ये सारे गॉड्स और गॉडेसेस की प्रेज में बनाए गए हैं। ठीक है, और स्पेशली इसमें जो तीन सबसे इम्पोर्टेंट गॉड्स है, that is Agni, the the god of fire, Indra the warrior god, and Som, जो कि सारे प्लांट, प्लांट्स वाले हैं। ठीक है, a plant from which a special drink was prepared. ठीक है, ये जो भी हिम्स है हमारी बुक में, इन सभी को सी-, अ, हमारे वेदों में इन्होंने ऋषियों ने इनको बनाया और जो पुजारी थे उन्होंने आगे इनको कैसे रिसाइट करना है, कैसे याद करना है पूरे सिलेबल को, पूरे वर्ड को, पूरे सेंटेंस को, वो बहुत ही जेंटल केयर में सिखाया बच्चों को। ठीक है, ज़्यादातर ये जो है, ज़्यादातर इनको हिम्स को मैन ही याद करते थे, मैन ही पढ़ाते थे, कुछ ही थे जो वुमन कंपोज करती थी। ठीक है, ऋग्वेद, अ, जो है हमारी पुरानी वैदिक संस्कृत में लिखा गया है। जो, जो संस्कृत आज के टाइम पे हम स्कूल में पढ़ते हैं ये वो संस्कृत नहीं है, ये पुरानी वाली संस्कृत है। ठीक है, अ, पहले के टाइम पे ऋग्वेद को रिसाइट किया जाता था और सुना ही जाता था, उनको लिखा नहीं जाता था। ठीक है, शुरू के टाइम पे जब ल-, अपने लिखन, अ, मतलब इसको लिखने के लिए अ, अभी ज़्यादा इसको ज़्यादा टाइम नहीं हुआ जब से इसको इसका फर्स्ट कंपोजिशन आया, पहली बार जब कंपोज किया इसको, it was 200 years ago, 2 साल पहले की ही बात है। ठीक है, जो हिस्टोरियंस थे वो ऋग्वेद को कैसे पढ़ते हैं? जैसे हिस्टोरियंस होते हैं आर्कियोलॉजिस्ट की तरह, वो भी जो भी मटेरियल रिमेन्स है उनके अलावा जो वेल जो रिटर्न सोर्स है उनको भी एग्जामिन करते हैं, ठीक है। उनमें से एक आता है ऋग्वेद। ऋग्वेद में जो हिम्स है, ठीक है, वो बेसिकली डायलॉग्स के फॉर्म में है, ठीक है। वैसे ही जैसे एक हिम है जिसमें सेज विश्वामित्रा और दो नदियाँ ब्यास और सतलुज के बीच का एक कन्वर्सेशन गिवन है, डायलॉग्स गिवन है, ठीक है। एंड that वो वर्शिप्ड एज गॉडेस, इन दो रवियों, इन दो नदियों को एज अ गॉडेस उस टाइम वो किया जाता था, ठीक है, माना जाता था। तो यहाँ पर हमारे पास एक सैंपल भी है उसका, तो हम यहाँ पे पढ़ के देख सकते हैं। विश्वामित्रा एंड द रिवर्स, तो विश्वामित्र बोलते हैं रिवर्स को कि रिवर्स जैसे माउंटेन में जैसे दो घोड़े आते हैं वैसे माउंटेन से नीचे चले आओ, जैसे जैसे एक गाय अपने मतलब अपने जैसे दो शाइनिंग काउज अपने बछड़े को कैसे चाटती है ना, लिक करती है, प्यार करती है, वैसे माउंटेन से नीचे चली आओ। Move like a chariots to the sea and power through the power of Indra, Indra के पावर से आप सी में जो चैरियट्स होते हैं उनकी तरह चली आओ, ठीक है। अपने में बहुत सारा वाटर और विश लिए, ठीक है, एक विद एक एक दूसरे के साथ आ जाओ। तो रिवर बोलती है कि हम नदियों, हम पानी से भरे हुए हैं, उसके अलावा move along the path of God made us, मतलब जो भगवान, एक तो हम पानी से भरी हुई हैं, उसके अलावा जो रोड भगवान हमारे लिए बनाएगा हमें उसी में चलना पड़ेगा। एक बार हमने चलना शुरू कर दिया तो हम नहीं रुक पाएंगे, तो तुम हमें क्यों बुला रहे हो, why do you pray to us O sage. Vishwamitra बोलते हैं कि सुनो बहनों, प्लीज़ मेरी बात सुनो, दस जो सिंगर है जो कि बहुत डिस्टेंस, बहुत ही दूर से आया है अपने चैरियट और कार्ट्स के ले लेके, अपने वाटर को, अपने वाटर को थोड़ा कम करो ताकि हम लोग इजीली क्रॉस कर सके, ठीक है। तो रिवर बोलती है कि हम अपने, हम आपकी प्रेयर सुनते, हम सुन रहे हैं, सुनेंगे और आपको इजीली सेफली क्रॉस करने देंगे, ठीक है। तो हिस्टोरियंस बोलते हैं कि ये रिवर फ्लोज के ऊपर कंपोज किया गया था, जिसमें ये भी पता चलता है कि उस टाइम पे जो कैटल्स है उनका भी काफ़ी, कैटल की काफ़ी वैल्यू हुआ करती थी एनिमल्स की, इसलिए हॉर्सेज और काउ से इनको कंपेयर किया गया है, ठीक है। Cattles, horses and chariots. So जो हमने प्रेयर देखा ऋग्वेद में, स्पेशली ऋग्वेद में जो सबसे ज़्यादा मेंशन की जाने वाली चीज़ें हैं वो है कैटल, चिल्ड्रन, उनमें से भी बेटे सबसे ज़्यादा, और horses. Horses yoked to chariot as they were used in used in battles, पता है ना आपको बैटल्स में भी यूज़ किया जाता था, which were fought to capture cattle, ठीक है। बैटल किसी भी लड़ाई किसी भी चीज़ के लिए की जा सकती है, जैसे लैंड के लिए भी लोग लड़ाई करते हैं। उसके अलावा जो भी इम्पोर्टेंट है और जिसमें सबसे इजीली फूड ग्रो हो जाता है, जैसे बार्ली जैसे जिसमें सबसे अच्छे से हो जाए, वैसे के लिए उन लैंड्स के लिए लड़ाई होती है। उसके अलावा पानी के लिए भी और पीपल को कैप्चर करने के लिए भी लड़ाइयाँ हुआ करती थी, ठीक है। So some of the wealth that was obtained, जब भी वेल्थ मिलती थी ना इन बैटल से, जब भी वेल्थ मिलती थी वो बेसिकली सबसे पहले जो लीडर्स थे उनमें डिवाइड हो जाती थी, उसके बाद कुछ चली जाती थी जो प्रीस्ट्स होते थे उनके लिए, और जो बची रहती थी वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाते थे जो नॉर्मल पीपल है उनमें, ठीक है। Some wealth were used for performance of yajnas और सेक्रीफाइस। कुछ, कुछ हेल्थ को जो इनकी वेल्थ थी सॉरी उनको सेक्रीफाइसेस में भी यूज़ किया जाता था, ठीक है। सेक्रीफाइस कैसे, जैसे फायर में कोई चीज़ को आप ऑफर करते हो, जैसे आप हवन करते हो तो करते हो ना फायर में चीज़ें, फायर को चीज़ें ऑफर करते हो, ठीक है, जो कि ऐसा माना जाता है कि जो कि गॉड्स और गॉडेसेस के लिए हैं, है ना, जो आप आपने देखा होगा हवन करते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट गॉड्स और गॉडेसेस का नाम लेके ऑफर की जाती हैं चीज़ें, जिसमें घी भी होता है, ग्रेन भी होता है, और कुछ जगहों पे एनिमल्स की भी बलि लगती है, तो उन चीज़ों के लिए भी थोड़ा सा इन वेल्थ को रखा जाता था, ठीक है। ज़्यादातर जो भी लड़ाइयाँ होती थी उसमें मेंस ही लड़ते थे, है ना, कोई रेगुलर आर्मी नहीं हुआ करती थी। बट ये एक ऐसा जगह हुआ करता था जहाँ पर लोग मिलकर असेंबलीज करते थे ताकि वॉर और पीस के लेके जो भी लड़ाइयाँ, जो भी मैटर है उनको डिस्कस किया जा सके, ठीक है। और वो अपनी लीडर्स भी यहाँ पे चूज़ करते थे जिनको, जो कि बहुत ब्रेव और स्किलफुल वॉरियर्स हुआ करते थे, ठीक है। वर्ड्स टू डिस्क्राइब पीपल, उस टाइम पे पीपल को कैसे डिस्क्राइब किया जाता था, ठीक है। देखो अ, उनको उस टाइम पे वो क्या काम करते हैं, वर्क, क्या, क्या लैंग्वेज बोलते हैं, लैंग्वेज, उसके अलावा उनकी कौन सी प्लेस को वो बिलोंग करते हैं, वो कौन सी फैमिली को बिलोंग करते हैं, उनकी कम्युनिटी क्या है, उनकी कल्चरल प्रैक्टिस क्या है, इन बेसिस पे लोगों को डिस्क्राइब किया जाता था, ठीक है। उनमें से कुछ जो है, कुछ वर्ड ऐसे हैं जो ऋग्वेद में यूज़ किया गया है, तो उनको हम पढ़ लेते हैं, ठीक है। उनका क्या काम है उन बेसिस पे लोगों को दो टाइप में डिवाइड किया गया था, that was priests and rajas. Priest को यूजुअली ब्राह्मण्स भी बोला जाता है, जो सारे रिचुअल्स काम करते थे, ठीक है। जबकि राजास, राजास वो नहीं थे जिनके बारे में हम पढ़ते आ रहे हैं कि जो कलेक्ट वगैरह टैक्स करते, टैक्स वगैरह कलेक्ट करते थे, सिटीज़ बहुत बहुत पैलेसेस थी, वो नहीं होते थे, ठीक है। जनरली सन्स को ऑटोमेटिकली अपने फादर एज अ राजास नहीं सक्सीड करते थे, ठीक है। उसके अलावा लोगों की कम्युनिटी, लोगों की कम्युनिटी के अकॉर्डिंग लोगों को डिस्क्राइब किया जाता था एज जन, जिनको आज भी हम हिंदी वर्ड में यूज़ किया जा कर देते हैं ना, which we still use in Hindi and other languages. The other was Vaish and Vaishya. देखो जन और वैश्य ये बेसिकली एक कम्युनिटी है, ठीक है। जो वर्ड वैश्या है वो विश से ही निकल करके आया है, हम चैप्टर फाइव में इसको अच्छे से डिस्कस करेंगे। उसके अलावा जो विश मतलब जो जन्स थे उनको उनके नाम से मेंशन किया जाता था, जिसमें से भी कुछ रेफरेंस होते थे, जैसे पुरुजन या पुरुवेश, भारत, भारत जन या फिर वधु जन, ठीक है।
उसके अलावा जो लोग इन हाइम्स को कंपोज करते थे उनको एज आर्यास बनाया जाता था, उनको आर्यास बोला जाता था और उनके अपोनेंट्स जो होते थे उनको दासाज या दास्यूज बोला जाता था, ठीक है। उसके अलावा आपको पता भी होगा कि बाद में ये जो दासाज होते थे ये कोई भी सेक्रीफाइस नहीं परफॉर्म करते थे और जो ये प्रोबेबली डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस बोला करते थे, ठीक है। बाद में टर्म दास को as slave, as a slave use किया गया। आपने सुना होगा कि दास को है ना slave, as a slave capture कर दिया गया था, बाद में एज अ स्लेव, अ, इस वर्ड को बोला जाता था, ठीक है। अगला है silent sentinels the story of megaliths. देखो, अ, कुछ स्टोन बोल्डर्स थे जिनको मेगालिथ्स बोला जाता था, कुछ इस तरह से, this one are the megaliths, ठीक है। अ, इनको इस तरह से अरेंज किया जाता था, लोग इनको काफ़ी तरीके से अरेंज किया जाते थे जिन और ताकि वो उनको एज, एज अ मतलब उनको स-, बरियल साइट्स की तरह मार्क कर दिया जाता था, ठीक है। अ, जो मेगालिथ्स थे वो आज से करीब करीब तीन हज़ार साल पहले बनना शुरू हुए थे। इससे, अ, ये तीन हज़ार साल पहले भी बन, बनना शुरू किए थे, बट अभी भी ये है काफ़ी जगहों पे, जैसे डेक्कन हो गया, साउथ इंडिया हो गया, इंडिया नॉर्थ ईस्ट और कश्मीर में, ठीक है। जो मेगालिथ्स थे कुछ सरफेस के ऊपर थे जबकि कुछ अंडरग्राउंड थे, ठीक है। ये बेसिकली बरियल्स होते हैं। बरियल्स क्या होता है हम लास्ट चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो आर्कियोलॉजिस्ट को समटाइम्स एक सर्कल, अ, मतलब स्टोन्स का ना सर्कल्स मिलता था एक लार्ज एरिया में, ठीक है, ग्राउंड में, जिससे आगे मतलब ये इंडिकेशन मिलता था कि आगे मतलब उसके नीचे जो है वो बरियल्स है, ठीक है, जो अंडरग्राउंड होते थे। तो इन बरियल्स के कुछ, कुछ कॉमन फीचर्स ये थे कि, अ, जो डेड, जो भी म-, जो भी मतलब मर जाते थे जिनको वहाँ पे बरी किया जाता था उनको बेसिकली पोट्स के साथ बरी किया जाता था, जैसे ब्लैक और रेड कलर के वेयर हुआ करते थे वो। उसके अलावा कुछ टूल्स और वेपन्स भी मिले थे, आयरन और कहीं ना और कभी-कभी हॉर्सेस के स्केलेटन्स और हॉर्सेस के डिफरेंट डिफरेंट इक्विपमेंट्स और उसके अलावा स्टोन और गोल्ड के ऑर्नामेंट्स भी देखने को मिले थे, ठीक है। Finding out about social differences. देखो आर्कियोलॉजिस्ट को लगता है कि जो डिफ-, अ, जो लोग, जो भी डेड पर्सन है उसके साथ और भी ऑब्जेक्ट्स मिलते थे, ठीक है। ऐसा इसीलिए because जैसे हमने पढ़ा कि कभी ऐसा भी होता था कि एक ही ग्रेव में एक के साथ दो लोगों के भी हमें स्केलेटन मिल जाया करते थे, ठीक है। सो, एक बार के, अ, यहाँ पे एक स्केलेटन के साथ thirty three gold beads, two stone beads, चार कॉपर बैंगल्स और एक कॉन्च का सेल भी मिला था, शेल भी मिला था, ठीक है। और कुछ, अ, कुछ ऐसे स्केलेटन्स थे जिनके साथ सिर्फ थोड़े थोड़े एक फ्यू पोर्ट्स मिले थे। तो, अ, ये भी हो सकता था कि जिनके साथ इतने सारी चीज़ें मिलती होंगी वो, अ, कंपेरेटिवली रिच होते होंगे या चीफ्स होते होंगे, ठीक है, एरिया के। तो ऐसे यहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि जो रिच है, जो बाकी के हैं वो पुअर्स है, और कुछ जो है वो चीफ्स है जगह के और कुछ फॉलोअर्स है, ठीक है। वो डिपेंड करता है, जैसे हम देखा कि उनको किन किन चीज़ों के साथ गाड़ा जा रहा है। Some where some burial spots meant for certain families. So जो मेगालिथ्स थे कभी कभी उसमें एक से ज़्यादा स्केलेटन में मिल जाते थे, जो इंडिकेट करता है कि शायद सेम फैमिली के लोग सेम जगह पे बरी किए जाते थे बट सेम टाइम में नहीं, ठीक है। इसलिए लोग जो थे वहाँ पे एक स्टोन का स्टोन का सर्कल बना दिया करते थे ताकि आग्नेय जो वो एक साइन साइन पोस्ट बन के रह जाए, ठीक है, कि हमें पता चले कि हाँ यहाँ पे एक बरियल साइट है जिसने हम जिसमें हमने ऐसे पर्टिकुलर पर्सन को गाड़ा था, ठीक है। फिर अगली बार जब भी किसी की डेथ होती है तो वो वहाँ ला के फिर से वो कर सकते हैं। और अब हम आते हैं इनाम गांव के कुछ स्पेशल बरियल्स में, ठीक है। इनाम को मैप टू में फाइंड करना है, पेज नंबर ट्वेल्व के अपने बुक में फाइंड करना, ठीक है। ये साइट है रिवर गोड की, जो कि भीम की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। ये around three thousand six hundred to two thousand seven hundred साल पहले ऑक्यूपाई किया गया था, ठीक है। यहाँ पे एडल्ट्स जो थे उनको जनरली ग्राउंड के अंदर बरी किया जाता था, जबकि लेड इन उनको कैसी पोजीशन में लेड किया जाता था कि वो बिल्कुल स्ट्रेट थे, लेड आउट स्ट्रेट, उनका हेड नॉर्थ के साइड्स था, ठीक है। और कभी कभार ना बरियल्स घर के अंदर भी बनाए जा रहे थे, जिसमें से कुछ वेसल्स थे जिनमें कुछ फूड, वाटर, ये सब कुछ प्लेस किया जाता था डेथ के साथ, ठीक है। एक बार एक बरियल में जब एक मैन मिला तो वो एक you know in a large four legged clay jar में उसको किया गया था, जिसमें पांच रूम हाउस था और उसमें भी एक सेटलमेंट बना दी गई थी, ठीक है। तो इस हाउस, ऐसे हाउस को ग्रेनरी बोला गया, ठीक है। ऑक्यूपेशंस ऑफ इनाम गांव, तो आर्कियोलॉजिस्ट को ये मिलता है कि उधर पर ज़्यादा से ज़्यादा जो है wheat, barley, rice, pulses, millets, peas, sesame जैसी बीन्स ज़्यादा है। उसके अलावा एनिमल्स की जो है काफ़ी तरह तरह के एनिमल्स की हड्डियाँ मिली है, जैसे कि cattle, buffalo, goat, sheep, dog, horse, ass, pig, sambar, spotted deer, blackbuck, antelope, hare, mongoose, beside birds, crocodile, turtle, crab and fish, ठीक है। इन सभी को, इन सभी के भी कुछ जो डेड बॉडीज थी इन सभी की भी बोन्स मिली, ठीक है। उसके अलावा कुछ फ्रूट्स देखने को मिलते हैं जैसे बेर, आंवला, जामुन और डेट्स, ठीक है। तो इससे भी ये भी पता चलता है कि वैरायटी की काफ़ी वैरायटीज़ की जो बेर है, बेर है, फ्रूट्स है, वो कलेक्ट करते थे, ठीक है वो लोग। So yes, that is it for the chapter and the video as well. I hope you like it. Thank you, thank you very much.